Hi friends, welcome to my channel cooking with Manisha. दोस्तों, आज हम गुंदा keri ka achar बनाएंगे। आपको मेरा ये recipe वीडियो पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन दबाना, जिससे मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहेगी। ये गुंदा है, इसे लसोरा भी बोलते हैं। ये मैंने 500 ग्राम जितने लिए हैं। गुंदा अंदर से थोड़ा स्टिकी होता है। इस तरह हम उसका सीड निकालेंगे। सीड निकालने के लिए इस तरह हम नमक का इस्तेमाल करेंगे, जिससे ये आसानी से निकल जाए। इस तरह हम सारे गुंदे में से सीड निकाल देंगे। गुंदे का अचार हम साल भर के लिए बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट है, उसकी सब्ज़ी भी बना सकते हैं। इस तरह मैंने सारे गुंदे में से सीड्स निकाल दिए हैं। अब मैंने एक मीडियम साइज़ की मैंगो ली है, कैरी, उसे अच्छे से साफ़ करके छिलका निकाल देंगे। फिर हम इस कच्चे कैरी को हम कद्दूकस कर लेंगे। दोस्तों, अभी तक आपने मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन दबाना मत भूलिए, जिससे मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। मैंने थोड़ी सी कैरी के टुकड़े भी कर दिए हैं, जिससे अचार में थोड़ा क्रंचीपन आएगा। मैंने जो मैंगो कद्दूकस कर लिया था उसमें मैंने आधा कप जितना अचार का मसाला जो रेडीमेड आता है वो मैंने ऐड किया है। अब इसमें मैंने वन चौथाई कप जितना मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल ऐड किया है। टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। अब अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब ये स्टफिंग हमने जो तैयार की है वो गुंदे में हम स्टफ़ कर लेंगे। इस तरह हमें थोड़ा-थोड़ा स्टफ़ कर लेना है। इस तरह मैंगो स्टफिंग से गुंदे का अचार बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है।
मैंने यहाँ पे एक कप जितना मस्टर्ड ऑयल सरसों का तेल लिया है, उसे हमें थोड़ा सा गरम करना है। तेल गरम हो जाने के बाद उसे थोड़ा ठंडा होने दीजिए। जो गुंदा स्टफिंग करके रखा था, उसमें हम जो मैंगो के टुकड़े थे, वो ऐड करेंगे और थोड़े से वो टुकड़े गुंदे के बचे हुए थे, वो भी मैंने ऐड कर दिया है। अब इसमें हमने सरसों का जो एक कप जितना तेल गरम करके रखा था, वो ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पे एक छोटी चम्मच नमक ऐड किया है, आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हो। अब ये हमारा गुंदा कैरी का अचार बनकर तैयार हो गया है। अब इसे हम एक जार में भरकर स्टोर कर लेंगे। थोड़ा सा सरसों का तेल हमने जो साइड पे रखा था, वो हम जार में ऊपर रख देंगे। गुंदा कैरी का ये अचार तीन चार दिन में खाने के लिए तैयार हो जाएगा। दोस्तों, आपका मेरा ये recipe वीडियो पसंद आया हो तो मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना। मेरे वीडियोस को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर करना मत भूलना और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन दबाना, जिससे मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। आप मेरे वीडियोस को मेरे दूसरे सोशल मीडिया में भी देख सकते हो। Thanks for watching.